आपके अपने यूटूब चैनल सक्सेस विद गपिल पर बहुत स्वागत करता हूं आज हम केवल दो मिनट का ये वीडियो रहेगा एक तरह से और दो मिनट में आप जितने भी प्रोटो जोवा से होने वाले रोग हैं उन्हें बिल्कुल याद कर सकते हैं एक लाइन और यहा लाइन है मेरी जांक पर काला सोना पाया मेरी से हो जाएगा मिलेरिया जांक से हो जाएगा जापानी इन सेफलाइटिस वर से होगा पाईरिया काला से होगा काला जार और यहां पर सोने स हो जाएगा सोने बिमारी और पाय से हो जाएगा भी पेचिस तो यह सभी रोग जो है वो किस से होते हैं ये होते हैं प्रोटो जोवा से होने वाले हैं अब एक एक की अगर बात करें मलेरिया का जो प्रोटो जोवा है वो प्लाजमोडियम है और साथ-साथ ये जो है मादा एनेफिलीन मच्छर के काटने से होता है तो malaria का अगर protozova आप लिखना चाहूँ तो क्या है भई प्लाजमोडियम क्या है प्लाजमोडियम प्रोटो जो है वह जाएगा भी या प्लाजमोडियम कि सका malaria का japanencephalitis के अगर बात करें तो japanencephalitis के लिए protozova और्षी है कौन सा protozova है? और्षी इसका protozova है सासाथ आगर यहां पर बात करें हैं तो तंतरी का तंतर पर भावित होता है क्यूलेक्स मच्छर के काटने से ये बिमारी होती है और क्यूलेक्स मच्छर जो पनपते हैं वो कहां पनपते हैं वो धान के खेत में जलदी पनपते हैं अधिक पनपते हैं नेक्स्ट पाइरिया, पाइरिया का अगर मैं प्रोटो जोवा बताउं, तो वो है एंट अमीबा, क्या है बहिया, एंट अमीबा जिंजी वेलिस, जिंजी वेलिस, एंट अमीबा, जिंजी वेलिस प्रोटो जोवा है, इसका पाइरिया का, चासा दात में होने वाली बिमारी ह अगर काले जार की बात करें तो इसका प्रोटो जोवा है लीसमेनिया डोनो वानी इसका प्रोटो जोवा है और ये बालू मक्ही के द्वारा फैलता है नेक्स्टर कर रोग की बात करूँ मैं सोने विमारी है और इसका प्रोटो जोवा है ट्रिपे नो सोसा प्रोटो जोवा है और ये शीशी मक्ही के द्वारा फैलता है सारिक और मानसिक निश्क्रियता इस रोग में आती है नेक्स रोग आज का लास्ट रोग जो है जो प्रोटो जोवा से होने वाला है उसका प्रोटो जोवा है एन्टमीबा क्या है भईया एन्टमीबा हिस्टोलिस्टिका एन्टमीबा हिस्टोलिस्टिका तो ये जो है प्रोटो जोवा आपका किसका है पेचिस का है बड़ी आथ इससे बरभावित होती है तो इस तरह से हमने देखा कि केवल एक लाइन में आप बड़ी ही आसान तरीके से जितने भी प्रोटो जोवा से होने वाले रोग हैं उनको याद कर सकते हैं आपको ये प्रियास कैसा लगा ये हमें बिल्कुल कमेंट बोक्स में कमेंट करके बताएं साथ-साथ वीडियो को लाइक करे जाता जाता और शेयर करे जाता जाता और अगर आप पहली बार है चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर जाएं अगर आपको ये वीडियो विदक के लिए